Hello friends, NEET 2015 Newton laws of motion and friction. इस Question को करने के लिए मैंने अपने पहले Hint वीडियो में आपको बताया कि यहाँ आपको दो जो फंडा हैं वो लगाने हैं। पहला फंडा जो लगाना है वो है आप एंगल ऑफ रिपोज का, और दूसरा फंडा जो हमें लगाना है वो है हमारा Kinetic friction ड्यूरिंग स्लाइडिंग, जिसकी इंफॉर्मेशन हमें एक्स्ट्रा दी गई है कि चार सेकंड में ये चार मीटर चलता है। तो पहला Hint वीडियो देखने के बाद जिन लोगों से नहीं बना है और वो पूरा सोल्यूशन देखना चाहते हैं तो देखिए आगे कैसे सॉल्व होगा। अब मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है, इतने Question आप देख चुके हैं कि आपको यहाँ पे ये तो पता ही है कि डाउन द इंक्लाइन के लिए हमें एफबीडी बनाना है। Question के दो पार्ट थे, तो पहला पार्ट तो हमारे पहले फंडा से सॉल्व हो गया कि एंगल ऑफ रिपोज की डेफिनेशन हमने लगाई, तो यहाँ से हमें म्यू एस मिल गया। कितना? टेन थर्टी, टेन थर्टी होता है वन बाय रूट थ्री, और वन बाय रूट थ्री का वैल्यू कितना आता है? ज़ीरो पॉइंट सिक्स के अप्रॉक्स। तो एक आंसर तो हमें यहाँ मिल गया था। अब इसके बाद हम ऑप्शन अगर चेक करते हैं और हमें coefficient ऑफ स्टैटिक friction के दो आंसर मिलते हैं जिनमें वैल्यू ज़ीरो पॉइंट सिक्स है, तो हमें Kinetic friction निकालने की ज़रूरत पड़ेगी। अगर ऐसा होता कि स्टैटिक friction का केवल एक ही आंसर होता जिसमें ज़ीरो पॉइंट सिक्स दिया है, तो फिर हमें आगे सॉल्व करने की ज़रूरत नहीं थी, क्योंकि वही हमारा आंसर बन जाता। अब यहाँ आप देखिए इस एफबीडी में एम जी साइन थीटा नीचे की तरफ लगेगा तो friction उसको अपोज करेगा ऊपर की तरफ, लेकिन आपका जो ब्लॉक है वो फोर मीटर फोर सेकेंड में नीचे स्लाइड करेगा। तो हम down the incline Newton second law की इक्वेशन लगाते हैं ब्लॉक पर, एफ नेट बराबर एम ए, नीचे की तरफ फोर्स है एम जी साइन थीटा, रोकने वाला फोर्स है Kinetic friction बराबर मास इंटू एक्सेलरेशन। यहाँ पे Kinetic friction की वैल्यू हम क्या रखेंगे, आपको पता है इसकी वैल्यू फिक्स रहती है, दैट इज म्यू के एन। तो ये हो जाएगा म्यू के एन बराबर एम ए। यहाँ पे नॉर्मल की वैल्यू हम क्या रखेंगे, तो आपको मालूम है कि इंक्लाइन के डाउनवर्ड डायरेक्शन में मोशन है, लेकिन इंक्लाइन के परपेंडिकुलर डायरेक्शन में इक्विलिब्रियम है, यानी नॉर्मल का वैल्यू रखा जाएगा एम जी कॉस थीटा बराबर एम ए। एम कॉमन आ जाएगा, कैंसिल हो जाएगा, तो यहाँ से हमें एक्सेलरेशन ऑफ ब्लॉक मिलेगा कितना, g sine theta minus mu K cos theta. हम चाहें तो थीटा का वैल्यू यहाँ पे रख सकते हैं, क्योंकि थीटा हमें कितना दिया हुआ है, थर्टी डिग्री। अगर नहीं रखना चाहते तो आगे बढ़ सकते हैं। On applying equation of motion, equation of motion हम क्यों लगा रहे हैं, क्योंकि हमें Question में ये इंफॉर्मेशन दी गई है कि इसको चार सेकंड में चार मीटर चलना है और एक्सेलरेशन हमने निकाल लिया है। और ये एक्सेलरेशन कैसा एक्सेलरेशन है, कांस्टेंट। क्यों?
क्योंकि Kinetic friction जो है वो कांस्टेंट रहता है, उसकी वैल्यू चेंज नहीं होती स्टैटिक की तरह। स्टैटिक सेल्फ एडजस्टिंग है but kinetic is a constant force. तो ये जो एक्सेलरेशन आपको यहाँ पे हमने कैलकुलेट किया है, ये कैसा एक्सेलरेशन मिला है? कांस्टेंट। तो हम जानते हैं equation of motion अप्लाई करी जा सकती है। कौन सी इक्वेशन लगाएंगे जिसमें एस, टी और ए का काम हो। अच्छा, इनिशियल वेलोसिटी क्या है? तो Question में कहा है कि 30 डिग्री पर वो स्लाइड करना स्टार्ट करता है, यानी इनिशियल वेलोसिटी ज़ीरो लेना है। तो इक्वेशन लगेगी, ऑब्वियसली बिल्कुल सही सोचा आपने, S equal to U T plus half A T square. इसमें distance जो चला वो 4 मीटर, इनिशियल वेलोसिटी 0, हाफ एक्सेलरेशन, ए का वैल्यू क्या लेंगे 10, जी साइन थीटा लगाना है ना, और साइन 30 माइनस म्यू के, म्यू के तो हमें कैलकुलेट करना ही है, कॉस 30 टी स्क्वायर। टाइम कितना दिया हुआ है वो भी 4 सेकंड दिया हुआ है। साइन 30 का वैल्यू आप जानते हैं क्या रखना है, हाफ। तो क्या मिलेगा आपको, ये मिलेगा 4 is equal to half into ten, ये होगा हाफ माइनस म्यू के, और कॉस 30 का value root three by two into four square. तो इसको फर्दर सॉल्व करेंगे, क्या मिलेगा हमें, मिलेगा 1 is equal to ten into one minus mu के रूट थ्री। भाई एक फोर से एक फोर कैंसिल हो जाएगा, तो देखिए यहाँ ये आया, यानी म्यू के का वैल्यू कितना आया, one by root three, one minus one by ten, यानी nine by ten root three. ये कैलकुलेट करेंगे तो कितना आएगा, 0.52। तो ये हमारा आंसर है। म्यू एस हम पहले ही निकाल चुके हैं, म्यू के भी हमने यहाँ पर निकाल लिया। अब अगर आपको लगता है कि कोई स्टेप ऐसा है जो कि मैंने आपको बोला लेकिन यहाँ आपको टेक्स्ट फॉर्मेट में नहीं दिख रहा है, तो मैं आपको बता दूं कि यहाँ आपको सारे स्टेप्स नहीं मैं रिप्रेजेंट करता, वो मैं बोलता भी हूँ साथ में, इसलिए लिखने की ज़रूरत उनको नहीं होती। अगर आपको सारे स्टेप्स के साथ सोल्यूशन देखना है, डिटेल सोल्यूशन देखना है, या आपको बिना वीडियो के उसे रेफ़र करना है, तो आप टेक्स्ट सोल्यूशन पे देख सकते हैं, कहाँ पे, मेरे ब्लॉग पे। इसके अलावा आप मुझे ईमेल पे कांटेक्ट कर सकते हैं अगर आपका कोई सजेशन है, और आप Facebook page पे ज्वाइन कर सकते हैं जहां मैं tip of the days post करता हूं, ताकि आपको कोई ना कोई चीज़ ऐसी सीखने को मिलती रहे जिससे कि आप बेटर परफॉर्म करें। इसके अलावा इंस्टाग्राम पे ज्वाइन कर सकते हैं जहां आपके जैसे ही बाकी स्टूडेंट्स Exam related जो आपकी, अ, प्रिपरेशन है उसके रिलेटेड अपडेट्स, नोटिफिकेशन पोस्ट करते हैं। आप भी अपने अपडेट्स, नोटिफिकेशन पोस्ट कर सकते हैं, सीख सकते हैं बाकी लोगों से क्या चल रहा है Exam के लिए, वो भी जान सकते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो please like, share and subscribe, और BELL icon दबाना ना भूलें ताकि नेक्स्ट अपलोड आपको टाइमली नोटिफाई हो सके।